हाई आपके बाल बहुत जड़ा जड़ा है नए बाल में बहुत सारे जू है जो कि आथकल बहुत जड़ा सबको प्रब्लम हो रही है तो यह एक चीजों को निकाल सकते हैं तो मेरे भी हेर कॉल हो रहे हैं जो भी अभी मेरे बालों में भी आ गए थे तो मैं यह त्राइब कर रही हूं और यह पहले भी ट्राइब करके आप लोगों को बता रही हूं पहले प्याज का रश्ट अपने बालों को घना बना सकते हो मेरे जो आइब्रो हैं बहुत ज्यादा ही पतले थे एंड जो लाइट कलर के थे बिल्कुल भी नहीं पता चलता था स्कीन के कलर में ही दिखते थे तो मैंने इसके प्याज का रशी ट्राइब के था थोड़ा गई है एंड जो जू के लिए बैस रहेगा तो प्याज लेना ह विश्का तो आसी दो है एक बड़िकर नहीं कंने लगाना है इसंद सरा शें खत्म होगा जो होता है मेरी बेटी के और मेरे दोनों जानों के बाल बहुत जादा धड़ने लग गये तो इस तरीके से मैं इसको घिस ले रही हूँ आप मिक्सर में भी पीस के इसका जूस निकाल सब्सक्राइब इस तरीके से अच्छे से घिस लेना है अभी मैं न्यू सिफ्ट हुई हूँ तो मेरे पास अभी कुछ-कुछ समान नहीं है जैसे की मिक्सर वगेरा नहीं है अभी जेदे सार समान हो जाएगा तो इस तरीके से मैं यह कद्दू कस बोलते हैं मैं इसको इसके ही प्याज का दस निकाल दीगो तो मैंने एक प्याज कुदा ले लिया है ताकि बालों में कहीं भी कम ना पड़े अच्छे से प्लाई हो जाए यह मैंने निकाल लिया है एंड इसका क्याज कुछ तरीके से हाथ पे ले लिया है और इसका जो जूस है वो निकाल लिया है तो अच्छे से मैंने प्याज का जूस यहां पर निकाल लिया है यह जूस को आप आईज के उपर लगाओगे जैसे आई ब्रोच के उपर तो उससे आपका जो है काफी हट्टक कम हो जागा असके बाद मैं लेनी हूं धो विटामिन इस के कैप्टूल विटामिन यह आपके बालों के लिए बहुत ज्यादा अच्छा होता है वालो के लिए चेहरे के लिए अगर आपके स्कीन पे बहुत ज़्यादा डाक स्कोर्ट्स है तो आप विटामिन आलू का रस निकालके आलू का जूस निकालके पटेटो उसमें एक विटामिनी की कैप्सुल मिक्स कर देनी है थोड़ी सी सहर डालनी है और वेचन डालके पैक बनाके उसको अप्लाई करोगे तो आपके स्कीन काट टैनिंग एंड डाकनेस डाक स्पोर्ट्स वगरा और जो रिंकर्स होती है वह भी देर देरे रिमो हो जाएंगी तो उसकी वीडियो नेक्स्ट ट्राइम बता दूंगी मैं अभी मैं हेर के लिए बता रही हूं तो बस म बालो की जड़ो में अप्लाई करेंगे तो यह मैंने जहां पे न्यू घर लिया है वहां का मेरा कीचन है इस तरीके से बालो में अप्लाई करना है और इसको आपको बालो में दो से तीन घंटे तक आप रख सकते हो इसमें आप चाहो तो जो आपको तेल सूट करता है वो तेल लगा सकते हो तो मैं यहां पर सर्सो का तेल लगाती हूं तो मैं सर्सो का तेली मिक्स ती बड़ मैंने अभी कुछ मिक्स ने किया है ऐसे भी अप्लाई कर सकते हो अगर आपको तेल नहीं लगाने हैं तो तो इस तरीके से सारे बालों में अप्लाई करना है मेरा साइकिन चैनल है फिरिस्ति वारी टू जिसे मैं सिलाई से रिलेटेड एंड व्लॉग वीडियोज वगर अफ्लोड करती हूँ तब वहापे भी जाके मुझे फोलो कर शक्ते हो लिंक डिस्किप्सन में है इस्टा एड अच्छे से पूरे जड़ों में अप्लाई करना है है हेर गुदाद के सारता आपके फिरिके डैंडरफ और जू बगरा है वो भी अच्छे से जीमू हो जाएंगी है इसके मदद से आप अच्छे प्रोडक्टों में इस नहीं किसे गिला के बालों में अच्छे से अप्लाई कर ले दिए अच्छे से मसाज कर देना है अब बालों को अच्छे से जूड़ा बनाके एक से दो गंटी के लिए छोड़ेंगे ऐसे दो गंटे के बाद आपको इसको वास कर लेना है नौर्मल सैंपो एंड पानी से और आप धीर धीर जैसे इसको अप्लाई करोगे आपका जू तो एक से दो यूज में ही खतम हो जाएगा और एक से दो हक्ते में मतलब तीन से चारी यूज में आपका हेर फॉल भी कंट्रोल हो जाएगा तो आपको वीडियो पसंद आई हो और टिप्स कैसा लगा हेर वास करने के बास्ते मैं आपको इसका वीडियो करूंगी एंड फाइंड रिजल भी बताऊंगी कि कैसा बालों का टेक्ट्चर है स्मूथ्मेंस है कि नहीं राई हो सही रहा है सब कुछ क्लियर करने वाले तो वीडियो को एंटर बहुत चरूर कीजेगा तक इंटर में पर जरू जाएगा झाल चुटभा उसार्ट एमसियथे फोड़ भी और त्रेंट्र कंप अए अघृत रहते यह थाई आसे शाविए पॵल रखington SG अला को में इस्टे रहे यहिए हैस्ट आ की अनिस एससे उसेफिल की कंट धुछ फॉरही अछते समीर जबन थे श्मस्कार में अब करने। कि अच्छे मसाज करना है हम लोग को जलत नहीं होती है लोग अच्छे से मसाज करेंगे हमारे बाल जाता जटने लग जाएंगे लेकिंगे जैसे हम लोग अपने बॉडी के डर्ट को मैंज को अच्छे से मूग करते हैं बैसे हमारे स्केलब काव ये का होता है इसको भी अच्छे से मैल को गंदगी निकालना है तो उसके लिए आपको लगाने के लिए करना है हुई भी शैंपू लगा रहे हैं जो आपको सूट करता है मैंने आप हेड और लिया है है अगर आपको बहुत जाद रहा है तो विटमीन की कैपसूल और थोड़ा सा ग्लीप्री नैट करके फिर बालों में अच्छे से टैंपू को लगाईएगा और रगाने के बाद से दो मिनिट तक टैंपू को ऐसी बालों में छोड़ दीजेगा जब आप यह फॉल हो रहा होगा तो अच्छे से मसाज करके सारे डर्ट को निकालना है बालों में से अच्छे से वास कर लेंगे अच्छे से वास कर, नच्छे से बालों में घचपािएएएब। झाल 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 झाल